Hi everyone, this is Gurleen Chopra, Bollywood actor and certified nutritionist from USA and UK. बहुत सारे लोगों की एक ही प्रॉब्लम है pigmentation. आखिर हमें pigmentation क्यों होती है, इसका क्या कारण है, कभी जानने की कोशिश की है? जब भी हमें कोई pigmentation होती है, ये कैसे स्टार्ट होती है? थोड़ा सा हमें एक मार्क होता है, धीरे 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 वो बढ़ता है बढ़ता है बढ़ता है बढ़ता है, स्प्रेड होता है, पूरे चेहरे पे आ जाता है और बहुत ही गंदा लगता है। अपने आप को आईने में देखने का मन नहीं करता, बाहर जाने का मन नहीं करता, कुछ भी करने का मन नहीं करता। और फिर हम क्या करते हैं, किसी ने बता दिया ये ट्यूब लगा लो, वो ट्यूब लगा लेते हैं। किसी ने बोला अरे वो डर्मेटोलॉजिस्ट बहुत अच्छी है, उसके पास चलते हैं, ट्रीटमेंट ले लेते हैं। कभी एक लेज़र, कभी दो लेज़र, करते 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 कितने साल हम ऐसे ही उस पर पैसा लगाते रहते हैं। लेकिन क्या होता है, छोटी सी जो pigmentation थी वो बढ़ के पूरे चेहरे पे फैल जाती है। पैसा भी गया, वक्त भी गया और चेहरा हमारा बिल्कुल खराब हो गया। हमें pigmentation बहुत सारे कारणों से होती है। सबसे पहले तो लड़कियों को pigmentation क्यों होती है? अगर आपके पीरियड्स इरेगुलर हैं तो हो जाएगी, आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहते हैं तो हो जाएगी, बहुत ज़्यादा सन exposure है तो हो जाएगी, बहुत ज़्यादा मीठा खाते हैं तो हो जाएगी, आप रिलेशनशिप में हैप्पी नहीं है तो हो जाएगी, आपने कंसीव किया है प्रेगनेंसी के दौरान हो जाएगी, आपने बेबी को डिलीवरी दी है उसके बाद हो जाएगी। जब भी हमारी बॉडी के अंदर कोई ना कोई कमी होती है, जैसे आयरन की कमी हो सकती है, बी ट्वेल्व की कमी हो सकती है, थायराइड की कमी हो सकती है, बहुत सारियां कमियां मिलके pigmentation की स्टार्टिंग करते हैं। आप ज़रूर बताना इनमें से वो कौन सा कारण है जो मैंने आपको बताया। डेफिनेटली इसी में एक कारण होगा। आप देखो, जज करो कि हाँ यार गुरलीन बोल तो रही है कि pigmentation है, लेकिन मेरी pigmentation स्टार्ट कैसे हुई? डेफिनेटली इन्हीं में से कोई कारण होगा। अगर इसी में से कोई कारण है तो आप बाहर क्यों जा रहे हैं? देखो, जो चीज मेरी skin के अंदर हो गई है, अब मैं उसको बाहर से एप्लीकेशन लगा रही हूँ, लगाती रहूंगी लगाती रहूंगी, लाइट हो जाएगा, कभी डार्क हो जाएगा, कभी लाइट हो जाएगा, कभी डार्क हो जाएगा। जब लड़कियों के हार्मोन्स ऊपर नीचे होते हैं वो pigmentation डार्क हो जाती है, नीचे होते हैं pigmentation लाइट हो जाती है, फिर हार्मोन चेंज होते हैं फिर वो डार्क हो जाती है। आखिर ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमारी डाइट में कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमी है। ये सब जो कमियां हैं, आयरन कमी हो सकती है, थायराइड हो सकता है, बी ट्वेल्व की कमी हो सकती है, विटामिन सी की कमी हो सकती है, विटामिन डी की कमी हो सकती है। कोई भी डर्मेटोलॉजिस्ट आपको ये नहीं बताएगा। आपने कुछ नहीं करना, अपनी डाइट में विटामिन सी, ऑरेंज का जूस लेना शुरू कीजिए। जी हाँ, ऑरेंज ले सकते हो, मौसमी ले सकते हो। If you want to add you can add pineapple in it. आप उसमें सेलरी ऐड कर सकते हो। विटामिन डी, मशरूम लेना शुरू करो।
एग्स खाने शुरू करो। अगर आप नॉन वेजिटेरियन है, बी ट्वेल्व पालक ले सकते हो, एवोकाडो ले सकते हो, नट्स ले सकते हो, सीड्स ले सकते हो। आयरन, अनीमिया की कमी हो सकती है प्रेगनेंसी में, अक्सर लड़कियों को अनीमिया हो जाता है और प्रेगनेंसी के दौरान ही हमें pigmentation की भी शुरुआत होती है। आयरन, आयरन किस में होगा? लाल रंग की चीज़ों में, जैसे कि बीटरूट हो गया, अनार हो गया। इन सब चीज़ों को अपनी डाइट में शामिल कीजिए इंस्टेड ऑफ this कि आप बाहर जा रहे हैं, ट्रीटमेंट करवा रहे हैं। मैंने अपने चार साल के डाइटिशियन के करियर में हज़ारों लड़कियों के चेहरे की pigmentation को ठीक किया है just with my natural diet. पहले आप खुद से ट्राई कीजिए, अगर आपको लगता है फिर भी pigmentation नहीं जा रही है, कौन से फूड को, कौन से जूस को, किस कॉम्बिनेशन के साथ मुझे खाना है, तो आप मुझे नीचे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। जी हाँ, मेरा नंबर है double nine eight seven six double zero one six zero या फिर इंस्टाग्राम काउंसलिंग विद GC पे मेरा ऑफिशियल अकाउंट है, वहां पे टीम को मैसेज कीजिए, अपॉइंटमेंट बुक कीजिए, मैं आपकी पिक्चर्स मंगवाऊंगी, आपसे बात करूंगी, जूम करके देखूंगी कि आपकी pigmentation कितनी स्प्रेड हो चुकी है, कितने सालों से चल रही है। एंड एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, जब आपका यूट्रस हेल्थ अच्छी नहीं होती है, सिस्ट होते हैं, फाइब्रॉइड्स होते हैं, एंडोमेट्रियोसिस होता है, बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, पंद्रह दिन बीस दिन ब्लीडिंग लगातार हो रही है, तब भी हमें pigmentation होनी शुरू हो जाती है। सो प्लीज़ अपने आप को अंदर से ठीक कीजिए, ना कि ऊपर ऊपर से कीजिए। अंदर हमें डाइट ठीक करेगी, हमें जूस ठीक करेंगे, हमें हरी सब्जियां ठीक करेंगी, उसको अपनी डाइट में शामिल कीजिए जस्ट फॉर थ्री मंथ्स और फिर मुझे बताइए अब आपकी pigmentation कहाँ गई। Thank you so much.